तो नमस्कार, जय जोहार, हेलो दोस्तों, मैं सी एस देवी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम दोस्तों कंप्यूटर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को देखेंगे जो कि दोस्तों vyapam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ना केवल vyapam के लिए दोस्तों, बल्कि जो सेंट्रल लेवल का जो एग्ज़ाम होता है उसके लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर दोस्तों जितने भी आपका लिस्ट प्रदान किए जा रहे हैं कंप्यूटर से संबंधित, चाहे वह दोस्तों देखिए Social networking Site हो गया, ठीक है, Mobile Operating System हो गया, Close Source Operating System हो गया, Database Software हो गया, Presentation, Spreadsheet, Word Processing software, ठीक है। उसके बाद आपका देखिए Secondary Memory device, उसके बाद Extension है ना, Security, उसके बाद है ना Open Source Operating System, Computer Antivirus, Computer Virus, search engine, Browser, Operating System, सभी को दोस्तों हम लोग यहाँ पर देखेंगे। इसके अलावा भी है दोस्तों बहुत सारे, देखिए Input-Output Devices को देखेंगे दोस्तों, types of Plotter most important है vyapam के लिए, ठीक है। Types of Plotter, Scanner, उसके बाद File Extension name, multimedia software, सभी को दोस्तों हम लोग लिस्ट के माध्यम से देखने की कोशिश करेंगे, पढ़ने की कोशिश करेंगे। आपसे विनती है दोस्तों कि आप जो है वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, ठीक है। चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला आपके सामने है ना Social networking Site. देखते हैं दोस्तों यहाँ पर लिस्ट आप देख लीजिए, है ना। फेसबुक है जिसका नाम अभी मेटा हो गया दोस्तों, ठीक है। ट्विटर हो गया, गूगल प्लस हो गया, है ना, लिंक्डइन हो गया, उसके बाद Yahoo, Instagram, Telegram, WhatsApp, WhatsApp आप चलाते ही हैं, आपको पता ही है, स्काइप, वाइबर, लाइन, है ना, क्योरा, उसके बाद बजनेट, ठीक है। तो इन सबको दोस्तों आपको क्या करना है, दिमाग में बैठाना है, वायरस की तरह ही आपको अपने दिमाग में बैठाना है। डिलीट तो करना ही नहीं है दोस्तों, ठीक है। कंट्रोल डिलीट करके डिलीट नहीं करना है, ठीक है, याद रखिएगा, है ना। तो जो आप चलाते हैं वो तो आपको याद रहेगा, जो नहीं चलाते हैं उसको आपको याद करना है, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों आपका Mobile Operating System, most important है, इसको बड़े ध्यान से देखिएगा किस कंपनी का है ये भी देखेंगे, ठीक है। तो देखिए आपका दोस्तों विंडोज़ है ना, तो विंडोज़ मोबाइल देखे होंगे आप लोग, है ना। विंडोज़ जो ओएस है वो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। आईओएस जो Operating System है वो एप्पल के द्वारा बनाया गया है। उसके बाद जैसे एंड्रॉयड, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एंड्रॉयड, ठीक है, याद कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड्रॉयड Operating System, है ना, ये गूगल के द्वारा बनाया गया है। उसके बाद सैम्बियन है ना, तो ये दोस्तों नोकिया के द्वारा बनाया गया है। मीगो, मीगो भी नोकिया के द्वारा बनाया गया है। बाड़ा है ना, बाड़ा है ना, बड़ा पढ़ सकते हैं हम लोग, है ना, बड़ा, तो बाड़ा ये सैमसंग के द्वारा। ब्लैकबेरी, ठीक है, तो ब्लैकबेरी देख लीजिए दोस्तों, ब्लैकबेरी भी Operating System है, है ना। एम आई यू आई है ना, शाओमी के द्वारा बनाया गया, पलम ओ एस है ना, उसके बाद मैमो ओ एस है ना, फ्लेम, ठीक है, ऑक्सी है ना, ऑक्सी क्वीन, उसके बाद सै ठीक है, सेल फीस, उसके बाद एल जी यू एस, ठीक है, आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से। उसके बाद ओपन वेब ओ एस, ठीक है, तो इनको पूरा लिस्ट आप देख लीजिए। अगर आपको इसका जितना भी है पीडीएफ आपको चाहिए दोस्तों, ठीक है, तो नीचे मैं व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, आप वहां से व्हाट्सअप कर सकते हो या फिर आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद है दोस्तों आपका देखिए है ना close source operating system. Close source operating system मतलब दोस्तों इसके लिए आपको पैसा देना पड़ता है, पेमेंट करना पड़ता है, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए यहाँ पर है आपका विंडो, है ना, इसका लिस्ट आप देख लीजिए, विंडो, उसके बाद मैक ओएस, उसके बाद आई ओ एस, उसके बाद ब्लैकबेरी, है ना, सोलारिस, उसके बाद आपका पीसी डॉस, उसके बाद स्काई ओ एस, ठीक है। जितने भी लिस्ट है दोस्तों इसको भी आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट खींच लीजिए अपने दिमाग में, है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला है दोस्तों आपका देखिए Database Software. ये दोस्तों vyapam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना। ऐसा पूछ देते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है Database Software के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। तो देखिए ये है आपका डी बी एम एस, हम लोग पी जी डी सी में पढ़ते हैं ना दोस्तों डी बी एम एस, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका एम एस एक्सेस, स्टार बेस, है ना, ऑरकल, ठीक है, ऑरकल भी पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है, किसमें पढ़ते हैं आपका पी जी डी सी में, ठीक है। तो चलिए अगला देखते हैं आपका Presentation सॉफ्टवेयर, ठीक है। देखिए आपका जो हम लोग दोस्तों जितने भी यूट्यूबर हैं, है ना, जो आपका जीके का बनाते हैं, ज़्यादातर किसका उपयोग करते हैं, एम एस पावर पॉइंट का, ठीक है। तो Presentation के लिए आपका देखिए लिस्ट है ना, एम एस पावर पॉइंट, उसके बाद के प्रेजेंटर, ठीक है, उसके बाद स्टार इम्प्रेस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी को आप देख लीजिए। अगला देखते हैं दोस्तों, अगला है आपका Spreat sheet सॉफ्टवेयर, है ना। जैसे आपका एक्सेल होता है ना दोस्तों, वैसी टाइप का सॉफ्टवेयर है जिसमें दोस्तों रो होता है जिसमें और कॉलम होता है, दो है ना, रो और कॉलम मिलके बनता है दोस्तों Spreat sheet, ठीक है। तो इनके लिए सॉफ्टवेयर है देखिए आपका लोटस वन टू थ्री, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे जो प्रसिद्ध है दोस्तों आपका एम एस एक्सेल, है ना, के स्प्रीड, उसके बाद ओपन कॉल्क, ठीक है, स्टार कॉल्क, सभी को आप पढ़ लीजिए दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला दोस्तों, है ना, देखिए दिमाग में आप बैठाइए, है ना, दिमाग को दोस्तों कहीं भटकने मत दीजिए दोस्तों, आपको अपलोड करना है, ठीक है, एग्जाम निकालना है, अपलोड करना है, है ना। चलिए अगला दोस्तों, अगला आपका Word Processing सॉफ्टवेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जितने भी ये लिस्ट है दोस्तों, देखिए आपका ये है आपका देखिए स्टार, है ना, वर्ल्ड स्टार, उसके बाद वर्ड पेड, वर्ड पेड और उसके बाद M S Word, M S Word तो आपको पता ही होगा, ठीक है, के वर्ड दोस्तों, है ना, उसके बाद एब वर्ड, उसके बाद ओपन राइटर, है ना, उसके बाद स्टार राइटर, ठीक है, सभी को आप पढ़ लीजिए दोस्तों, है ना, इसको भी आपको याद करना है। चलिए चलिए अगला देखते हैं दोस्तों, अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस लिस्ट को आप बड़े गौर से देखिए और अपने दिमाग में बैठाइए। ये दोस्तों जितने भी आपका Secondary Memory devices है दोस्तों, उसकी कैपेसिटी है, उसकी स्टोरेज क्षमता है कि, है ना, एग्जाम में ऐसे बनता है दोस्तों क्वेश्चन की निम्नलिखित में से, है ना, जो सीडी है उसकी स्टोरेज क्षमता कितनी है, उसकी कैपेसिटी कितनी है, डीवीडी की कितनी है, है ना। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको बड़े ध्यान से देखिए, देख लेते हैं हम लोग भी पढ़ लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिस्ट दे दिए है दोस्तों आपका, है ना। देखिए Secondary Memory devices, इसकी क्षमता देखिए यहाँ पर फ्लॉपी डिस्क दिए हैं, है ना, CD ROM, DVD ROM, pen drive, magnetic tape, hard disk drive, है ना, ब्लू रे डिस्क और उसके बाद एचवीडी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से देखिए दोस्तों, है ना, और सुन सकते हैं तो सुनिए, एग्जाम निकालना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है। देखिए आपका फ्लॉपी डिस्क, फ्लॉपी डिस्क में भी दोस्तों दो प्रकार के हैं, है ना। पहला जो साइज है दोस्तों वो पाँच सही एक बटा चार इंच वाला जो फ्लॉपी डिस्क है दशमलव दो एम बी, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका ये वाला है, लाल वाला, ठीक है। फ्लॉपी डिस्क उसका साइज है दोस्तों आपका तीन सही एक बटा चार इंच। vyapam जो आंसर लेता है दोस्तों वो एक दशमलव, ठीक है, चवालीस एम बी, ठीक है, एक दशमलव चवालीस एम बी लेता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फ्लॉपी डिस्क का जो साइज है एक दशमलव, है ना, ठीक है, चवालीस एम बी, याद रखिएगा स्टोरेज क्षमता, है ना। तो देखिए दोनों साइज है दोस्तों, दोनों साइज को आप याद कर लीजिएगा। उसके बाद आपका देखिए सी डी रोम, ठीक है, सी डी रोम में दोस्तों आपका देखिए सी डी रोम vyapam जो आंसर लेता है उसका कैपेसिटी है दोस्तों सात सौ एम बी, है ना। जो पुराना वाला था दोस्तों उसमें छः सौ चालीस एम बी भी होता था, ठीक है, और उसके बाद छः सौ अस्सी एम बी, लेकिन अभी वर्तमान में जो सी डी आ रहा है दोस्तों वो सात सौ एम बी का होता है, ठीक है। डी वी डी का तो आपको पता ही है, डी वी डी दोस्तों आपका, है ना, चार जी बी और सात सौ एम बी, चार दशमलव सात जी बी, है ना। पेन ड्राइव का आपको पता है दोस्तों वन जी बी से लेके ये हज़ार जी बी तक अवेलेबल है, है ना। हार्ड डिस्क दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हार्ड डिस्क दोस्तों देखिए अस्सी जी बी का, एक सौ साठ जी बी का, पाँच सौ जी बी का, वन टी बी का हार्ड डिस्क भी अभी आया है, ठीक है, वन टेराबाइट बोलते हैं ना, ठीक है। और उसके बाद ब्लू रे डिस्क काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है vyapam के द्वारा, ठीक है। देखिए ब्लू रे डिस्क इसकी साइज दोस्तों आपका पच्चीस जी बी से लेकर पचास जी बी तक, ठीक है। और उसके बाद आपका एच वी डी, इसका फुल फॉर्म आप बताइएगा दोस्तों कमेंट्स करके, ठीक है। ये आपका सौ जी बी से लेकर दो सौ जी बी तक, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से देख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला ओके इस क्वेश्चन नहीं है दोस्तों, ठीक है, जानकारी है। देखिए कंप्यूटर की कार्यप्रणाली, है ना, कार्यप्रणाली को आप याद कर लीजिए, इनपुट, भंडारण, प्रोसेसिंग, उसके बाद आउटपुट, ठीक है। चलिए ये, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, महत्वपूर्ण Extension name, है ना, जैसे आपका इमेज का हो गया, है ना, वीडियो का हो गया, ऑडियो का हो गया, तो सभी का Extension name देखते हैं दोस्तों, ठीक है। तो देखिए जो इमेज है दोस्तों, जिसको चित्र बोलते हैं, इनका जो है Extension है ना, किस किस में बन सकता है दोस्तों जो इमेज है वो जेपीजी, ठीक है, जेपीजी आ जाएगा तो आप मान लीजिएगा ये इमेज है, जीआईएफ इमेज के रूप में, चित्र के रूप में, ठीक है, है ना। उसके बाद बिटमैप बीएमपी, है ना, बीएमपी जो होता है वो भी इमेज ही होता है, ठीक है। उसके बाद टीआईएफएफ, ये भी दोस्तों इमेज ही है। पूछ देते हैं दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा जो Extension name है वो इमेज नहीं है, ऐसा पूछ देते हैं। और ऑप्शन में आपका लगा देते हैं पीएनजी, ठीक है, एमपी फोर, है ना, एमपी तो आप जब तक आप पढ़ेंगे नहीं तब तक आपको बनेगा कैसे, ठीक है। तो पढ़ना ज़रूरी है दोस्तों, एग्जाम निकालना है तो पढ़ना ज़रूरी है, सब चीज़ छोड़ दीजिए लेकिन पढ़ेंगे, ठीक है। और उसके बाद देखिए पीएनजी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें बैकग्राउंड हट जाता है पीएनजी, ठीक है। उसके बाद आरएडब्ल्यू, ठीक है। और उसके बाद आपका वीडियो का देख लीजिए दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है वीडियो का, है ना। वीडियो का एम पी फोर है ना, एम पी फोर आ गया, ठीक है, तो याद रखिएगा वो वीडियो है, है ना। ए वी आई वीडियो है। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट है एम पी ई जी, ठीक है, कई बार vyapam पूछ चुका है, ठीक है, एम पी ई जी। उसके बाद आपका देखिए, है ना, एम पी जी, उसके बाद एम के वी, उसके बाद आपका क्यू टी, उसके बाद आपका एफ एल वी, उसके बाद कौन सा है डब्ल्यू एम वी, ठीक है, ये आपका वीडियो का है, है ना। और उसके बाद ऑडियो का देख लीजिए, ऑडियो का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑडियो का आपका एम पी थ्री है ना, M I D I A U है ना, बी डब्ल्यू एफ, ठीक है, उसके बाद डब्ल्यू ए वी, उसके बाद आपका कौन सा डब्ल्यू एम ई। सभी का दोस्तों आपको है ना फुल नेम अगर आप पढ़ सकते हैं तो पढ़िए अच्छे से, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए Extension name में है मल्टीमीडिया जो है वो File Extension आपका देखिए जेपीजी का आपका, ठीक है, जेपीईजी का डॉट जेपीजी, जीआईएफ का डॉट जीआईएफ, ऑडियो का दोस्तों डॉट डब्ल्यू ए वी और उसके बाद डॉट वी ओ सी, उसके बाद एम पी ई जी का डॉट एम पी जी, उसके बाद दोस्तों आपका एम आई डी आई है ना dot M I D, bitmap का देख लीजिए डॉट बी एम पी, ठीक है, टेक्स्ट, ठीक है, टेक्स्ट फाइल का डॉट टी एक्स टी, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं दोस्तों, अगला है आपका कंप्यूटर सुरक्षा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। देखिए दोस्तों ये है आपका, है ना, कंप्यूटर में बहुत सारे जो इंटरनेट चलाते हैं, है ना, इंटरनेट में दोस्तों चोरी के बहुत सारे प्रकार हैं और उन चोरी को दोस्तों अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं। जैसे दोस्तों आपका स्पूफिंग, हैकिंग, क्रैकिंग, है ना, फिशिंग, स्पाम, है ना। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको पढ़ना और जानना, है ना। एग्जाम में पूछ देते हैं दोस्तों, vyapam में काफ़ी दोस्तों इसी में फंसते हैं, जो स्टूडेंट होते हैं वो इसी में फंसते हैं, spoofing, hacking, cracking, phishing, spam. जब आपको मालूम ही नहीं रहेगा दोस्तों तो आप फंसेंगे ही, ठीक है, इसीलिए पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। इसका दोस्तों आप, है ना, इसको आप बड़े ध्यान से पढ़िएगा, पॉज कर लीजिएगा, बड़े ध्यान से देखिएगा, समझ में नहीं आएगा दोस्तों तो यूट्यूब में बहुत सारे वीडियो हैं, उनका देखिए, समझिए, ठीक है। एग्जाम निकालना है मतलब आपको निकालना ही है, ठीक है, इसको पढ़िएगा, ठीक है। यहाँ पर अगला देखते हैं Open Source Operating System, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। vyapam ऐसे एग्जाम लेता है कि, है ना, घुमा फिरा करके निम्नलिखित में से कौन सा जो है Open Source Operating System नहीं है, वहाँ पर लिस्ट दे दिया रहेगा, है ना, option A B C D, है ना। जब आप पढ़ेंगे नहीं तो आपको मालूम कैसे चलेगा कि ये निम्नलिखित में से कौन सा है, कौन सा Operating System नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर पूरा लिस्ट दे दिया है दोस्तों, पूरा पूरा का पूरा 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 लिस्ट दे दिया है, है ना। पूरा पढ़िए इसको अच्छे से, ठीक है, अच्छे से रिवाइज करिए और अपने जो है कॉपी में नोट डाउन करना है तो नोट डाउन कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है Open Source Operating System, ठीक है। एग्जाम निकालना है तो पढ़ना ज़रूरी है, है ना, बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों, है ना, अच्छे से इसको पढ़िएगा, ठीक है। यहाँ पर लिस्ट दे दिए गए हैं, ठीक है।
पॉज करके देखिए, स्क्रीनशॉट खींचिए, डाउनलोड करिए, ठीक है। चलिए एंटीवायरस, एंटीवायरस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए एंटीवायरस, Computer Antivirus समझ गए ना दोस्तों, है ना। तो एंटीवायरस दोस्तों वो कंप्यूटर में दवाई के रूप में काम करता है, है ना, वायरस से बचाता है, ठीक है। तो यहाँ पर नॉर्टन हो गया, ठीक है, और उसके बाद मैकफी, ठीक है, Quick Heal, Avast, Avira, NP, net protector जिसको बोलते हैं, ठीक है। और उसके बाद विप्रो, एफ फोर्ट, है ना, कैस्परकाई, एवीजी, ये तो जाना माना है। उसके बाद अलावा, उसके अलावा ट्रेड माइक्रो, ठीक है, the reaper, commando, ठीक है, जॉन अलार्म, ठीक है दोस्तों, याद रहेगा ना, ठीक है, वाई रोबोट, पांडा, है ना, बुलगार्ड, ठीक है, उसके बाद वेब रूट, उसके बाद लावा सॉफ्ट, उसके बाद मालवेयर बाइट, ठीक है, उसके बाद आपका कैलमविन, है ना, नॉर्मन, इम्नोट, ठीक है, बैदू, बैदू एंटीवायरस, ठीक है। तो इनको आप पढ़िएगा अच्छे से लिस्ट को, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला आपका देखिए Computer Virus, ये है आपका Computer Virus जो कंप्यूटर को खराब करता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एंटीवायरस का लिस्ट है, है ना, निमांडा, है ना, I love you, ठीक है, स्ट्रोकनेट, कॉन्फिकर, वेल्ची, मायडून, मोरिस वॉर्म, नाम भी गजब गजब है, ठीक है, एस क्यू एल स्लैमर, ठीक है। उसके बाद इसको आप पढ़ लीजिएगा, क्रिप्टो लॉकर, है ना, टिनबा, है ना, स्लायर, स्टॉर्न वर्म, ट्रोजन हॉर्स, एडवर, ठीक है, स्पाईवेयर, रूट किट। और उसके बाद यहाँ पर हिंदी में लिखा हुआ है, हिंदी को आप पढ़ लीजिए दोस्तों, इल्के क्लोनर, है ना। उसके बाद कौन सा है आपका, E Morris, internet worm, Melissa, code red, S Q scammer, वही है, ठीक है। यहाँ पर पढ़ लीजिए ना, हैप्पी बर्थडे जोशी, याद रखिएगा, ठीक है, सी ब्रेन, मंकी, ठीक है। और उसके बाद wall hop, Michael Angelo, creeper, Vande Mataram, Changu Mangu, Changu Mangu के बाद I love you, I love you दोबारा हो गया दोस्तों, यहाँ पर भी है I love you, वहाँ पर भी, ठीक है, दो ठो I love you हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको याद करना है। लव बग, ठीक है। तो ये सभी दोस्तों क्या है आपका Computer Virus है जो कंप्यूटर को ख़राब करता है, है ना, तो याद रखिएगा इसको, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला है आपका सर्च इंजन, ठीक है, सर्च इंजन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछने वाला है ये, है ना। तो सर्च इंजन एक ना एक पूछता ही है एग्जाम में। तो देखिए गूगल आपको याद रहेगा ही, है ना, एक मिनट दोस्तों, है ना। तो गूगल, गूगल को देखिए, गूगल हो गया, बैदू, है ना, ask dot com, internet archive, Microsoft Bing, ऐसा पूछ दिए थे, है ना, कि बिंग जो है कौन से कंपनी का जो है सर्च इंजन है, है ना, किसकी, है ना, सर्च इंजन है, तो माइक्रोसॉफ्ट का है बिंग, ठीक है। उसके बाद आपका देखिए, है ना, येनडेस्क, इकोसिया, याहू, याहू तो इम्पोर्टेंट ही है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डक डक गो, है ना, तो डक डक गो को भी आपको याद करना है, है ना, A O L dot com ये भी है, ठीक है। उसके बाद मेंडेक्स, हैकिया, लाइकोस, ये तो डबल हो गया है, है ना, ask dot com, base, science direct दोस्तों, उसके बाद इसको आप पढ़ लीजिए, है ना। और उसके बाद हॉटबोट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हॉटबोट, ठीक है। और उसके बाद एक्सिट, और उसके बाद ये है देखिए आपका एजिलोन, है ना, डॉग पिल्ले, याद रखिएगा मामा, है ना, मामा डग डग गो तो हो गया दोस्तों, ठीक है। तो इन सबको आपको क्या करना है, याद करना है, है ना। एम एस एन ये भी है आपका क्या है, सर्च इंजन ही है, ठीक है। अल्टा विस्टा सर्च इंजन ही है, ठीक है। बैदू याद रखिएगा, बैदू तो पढ़ ही लिए हैं, है ना। जीगा ब्लास्ट, तो ये सब क्या है आपका सर्च इंजन है, जिसे हम क्या करते हैं दोस्तों, किसी भी सूचना को ढूंढते हैं। सूचना हो गया, वीडियो हो गया, इमेज हो गया, डॉक्यूमेंट हो गया, सभी चीज़ तो आजकल हम लोग सर्च इंजन में ढूंढते हैं ना भाई, ठीक है। तो ये सबको आप पढ़ लीजिएगा, है ना। चलिए अगला है आपका Browser, जिसमें दोस्तों इंटरनेट का उपयोग करते हैं, है ना। कोई साधन तो होना चाहिए ना भाई इंटरनेट को चलाने के लिए, ठीक है। तो Browser है ना, तो Browser की सहायता से हम लोग क्या करते हैं, इंटरनेट चलाते हैं, है ना। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्रोम, गूगल क्रोम काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी फेमस, इंटरनेट एक्सप्लोरर, है ना, Mozilla Firefox, Apple Safari, Opera, है ना, मैथन, सी मॉन्की, ठीक है, पालेमून, उसके बाद इंडेक्स Browser, ठीक है, जी नॉन वेब, क्यूटी वेब, ठीक है, और उसके बाद मोसिका, याद मोशिक है, मोशिक है ना, कैमिनो, लेनेक्स, याद रखिएगा, माइक्रोसॉफ्ट एज, ठीक है, नेटस्केप, स्काई फायर, तो ये सबको आपको क्या करना है, याद करना है। यहाँ पर देखिए यूसी Browser भी है, मैक्सथन है, है ना, रॉक मेल्ट है, सी मंकी है, डीपनेट एक्सप्लोरर है ना, एवांट Browser, तो पढ़ लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। ये अगला है दोस्तों आपका Operating System. तो हम लोग दोस्तों है ना Close Source Operating System देखे हैं, Open Source Operating System देखे हैं कंप्यूटर का। तो ये दोस्तों यहाँ पर जो Operating System दिख रहा है वो सभी है दोस्तों, इसमें Close Source Operating System भी है, है ना, और Open Source Operating System भी है, सभी है इसमें। आप इसको बड़े ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अब हम लोग इनपुट डिवाइस को देखते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला लिस्ट, बड़े ध्यान से देखिएगा आप, है ना। तो यहाँ पर graphics tablet, input device, cameras, है ना, video capture hardware, track ball, bar code reader, digital camera, game pad, joystick, keyboard, microphone, ये सब क्या है दोस्तों आपका इनपुट डिवाइस है। M I D I keyboard, mouse, scanner, webcam, touchpad, O है ना, O M R, O C R, punch card reader, है ना, M I C R, magnetic क्या है आपका मैग्नेटिक टेप ड्राइव, ठीक है, याद रखिएगा मैग्नेटिक टेप ड्राइव क्या है, इनपुट डिवाइस है। उसके बाद आपका mic, speech recognition system, touch pen, तो ये सभी क्या है दोस्तों आपका इनपुट डिवाइस है, याद रखिएगा, है ना। चलिए अगला है आपका आउटपुट डिवाइस, ये भी इंपॉर्टेंट है आपका आउटपुट डिवाइस दोस्तों। देखिए मॉनिटर, मॉनिटर में सभी प्रकार के उनके जो है ना प्रकार है, चाहे एलईडी, एलसीडी, सीआरटी, ठीक है, ये सभी क्या है आपका आउटपुट डिवाइस है। प्रिंटर्स, है ना, प्लॉटर्स, प्रोजेक्टर, है ना। उसके बाद सी ओ एम, सी ओ एम का पूरा नाम है कंप्यूटर आउटपुट माइक्रोफिल्म, ये भी क्या है आपका आउटपुट डिवाइस है। स्पीकर, है ना, उसके बाद आपका हेडफोन, उसके बाद आपका वीडीयू, उसके बाद आपका फिल्म रिकॉर्डर, कार्ड रीडर, ये सभी क्या है आपका आउटपुट डिवाइसेज है, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों आपका, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, इसको बड़े ध्यान से देखिएगा दोस्तों। ये है आपका types of plotter and scanner, है ना। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर है ना, प्लाटर के प्रकार दिए हैं, प्लाटर कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका ड्रम प्लाटर याद रखिएगा, फ्लैट बेड है ना प्लॉटर, और उसके बाद इंक जेट प्लॉटर याद रखिएगा, है ना। और उसके बाद आपका Scanner, Scanner को आप देख लीजिए, है ना, flat bed scanner, sheet fed scanner, hand held scanner, drum scanner, photo scanner, film scanner, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों आपका File Extension name, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे आपका एम एस वर्ड हो गया, पावर पॉइंट हो गया, एक्सेल हो गया, इनका जो फाइल बनता है वो उनका Extension name, ठीक है। Extension name क्या है, देखिए यहाँ पर एम एस वर्ड का Extension जो फाइल बनता है उनका Extension name है dot D O C and dot D O C X, ठीक है। ये आपका 2007 में है ना, देख लीजिएगा आप एक बार करके, ठीक है। उसके बाद है ना पावर पॉइंट Presentation, ठीक है, तो इनका जो है Extension डॉट पी पी टी। और उसके बाद एक्सेल, एक्सेल का जो File Extension name है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डॉट है ना एक्स एल एस, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों आपका देखिए मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर। मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपका, देखिए पावर पॉइंट है ना, पावर पॉइंट क्या है दोस्तों आपका एक मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर है, paint brush, Photoshop, Corel Draw है ना, और उसके बाद कैड है ना, CAD, C A M, Maya, Flash, Picasa, computer game, उसके बाद आपका दोस्तों three D Max, three D S Max, ठीक है। तो याद रखिएगा। तो ये है दोस्तों छोटा सा वीडियो है ना, और आशा करता हूँ कि वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ दोस्तों, अगर आपको लगता है कि ये दूसरे है ना, जो दूसरे हैं, दूसरे विद्यार्थी हैं, दोस्त हैं, है ना, तो उनको अगर फ़ायदा पहुंचाना है, उनके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल है, कुछ उनको फ़ायदा हो गया, ठीक है, हो जाए तो शेयर जरूर किया कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के।